स्टूडेंट्स, कल डेट आ गई है, एक अगस्त को आपका एग्जाम है और अब ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको जो ये टाइम मिला है इसका प्रॉपर यूज़ करना है। जैसे कल मैंने लाइव सेशन में नींबू आपको निचोड़ के दिखाया था, आपको इस टाइम को पूरा अच्छी तरह निचोड़ना है, क्योंकि ये जो चौथा पॉइंट है ना, आपकी लाइफ एक अगस्त को बदलने वाली है। आप डिसाइड करेंगे कि पॉजिटिवली बदलने वाली है या एक साल और तैयारी करने के हिसाब से बदलने वाली है, आपके हाथ में है। अब कोई बहाने नहीं, कोई एक्सक्यूजेज नहीं, आपकी फाइनल डेट सेट हो गई है। इस टाइम से लेके, इस टाइम से लेके आपके पास करीब करीब 20 हफ्ते के आसपास है, ठीक है। और 20 हफ्ते बहुत ज़्यादा होते हैं बच्चों, बहुत ज़्यादा। आप मोटा मोटा समझ लीजिए 140 दिनों में आप खुद सोचिए 1400 घंटे की पढ़ाई हो सकती है। तो इस वाले वीडियो में मैं आपको एक RECOMMENDED TIME TABLE बताने वाला हूं। जो अभी तक मैंने आपको चीजें बताई थी उन्हीं चीजों के अराउंड ये TIME TABLE है। इसको मैंने हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है, आप इसे डाउनलोड करेंगे और इस TIME TABLE को भरेंगे, ठीक है। और उसके बाद यदि आप मुझे कमिट करना चाहते हैं, कोरा जो चैनल है, कोरा जो साइट है, उस पर मेरा जो प्रोफाइल है उस पर जाके मैंने क्वेश्चन डाल दिया है। उस क्वेश्चन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे उसकी इमेज अपने TIME TABLE की पोस्ट कर दीजिए। यदि आपको ये वाली जगह कम लगती है, ठीक है, तो हाथ से बनाइए और पूरा अपना TIME TABLE पोस्ट कर दीजिए। एक अगस्त तक का आपने अपना TIME TABLE बना लिया, आपका फालतू इधर उधर भागने में टाइम वेस्ट नहीं होगा। TIME TABLE में तीन चीजें होंगी, आप कमिट करेंगे कि क्या-क्या सिलेबस खत्म करना है, रिवीजन की स्टार्ट डेट क्या है और मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट की स्टार्ट डेट क्या है। ये जो आपको मॉक टेस्ट की डेट दिखाई दे रही है, ये हमने जो हमारी टेस्ट सीरीज में जो मॉक टेस्ट डाला हुआ है उनकी डेट्स हैं, ठीक है। सबका सिलेबस, टेस्ट सीरीज का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको वहां पे सिलेबस मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं क्योंकि आपके पास टारगेट सेटिंग फंक्शनैलिटी भी अवेलेबल है। आप अपने हिसाब से सिलेबस डिसाइड कर लीजिए, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हर बच्चे का अलग-अलग लेवल, अलग-अलग जगह पे वो अपनी तैयारी में फर्क नहीं पड़ता क्योंकि 20 हफ्ते बचे हुए हैं, है ना। तो इस पर वापस आ जाएंगे, एक बार मैं बता देता हूं। पहली चीज, हमने कोर्स डेट एक्सटेंड कर दिया है। आप में से काफी सारे लोग मेरे से पूछते थे सर 30 मई 31 मई दिखाई दे रहा है, अब आपको 2 अगस्त दिखाई देगा। NEETprep के जो सारे कोर्सेज हैं 2021 Aspirants के। और कल ही रात को हमने टेस्ट सीरीज का शेड्यूल भी अपडेट कर दिया था। कल ही रात को हमने टेस्ट सीरीज का शेड्यूल भी अपडेट कर दिया था। उस शेड्यूल में हमने चेंज क्या किया है, 14 मार्च कल आपका इलेवेंथ का टेस्ट है, उसके बाद 28 मार्च को भी इलेवेंथ का होगा, फिर दो टेस्ट ट्वेल्थ के होंगे और उसके बाद हम फुल सिलेबस करेंगे, आराम से करेंगे। हम इलेवेंथ को कंसोलिडेट करेंगे, ट्वेल्थ को कंसोलिडेट करेंगे। ट्वेल्थ को इस तरह से किया है, जो बोर्ड एग्जाम लिखने वाले बच्चे रेडी हो गए होंगे तो ट्वेल्थ का टेस्ट वो भी आराम से देख सकते हैं बिना परेशान हुए। और उसके बाद फिर हम फुल सिलेबस टेस्ट करते जाएँगे। तो सारा शेड्यूल हमने नीट के एग्जाम तक टेस्ट सीरीज का अपडेट कर दिया है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हैं। दूसरी चीज, हम ये जो TIME TABLE बना रहे हैं ये फाइव स्टेप प्रोसेस के अराउंड है। पहला स्टेप सिलेबस कंप्लीट करो, दूसरा स्टेप रिवीजन करो, तीसरा स्टेप मॉक टेस्ट दो, चौथा स्टेप पोस्टमार्टम करो, पांचवा स्टेप पोस्टमार्टम के बाद वीक एरिया पता चले अगले मॉक टेस्ट से पहले उसे फिक्स कर लो। फाइव स्टेप प्रोसेस, मैंने पहले भी वीडियोस के अंदर ये फाइव स्टेप प्रोसेस बताया, ठीक है। तीसरी चीज मैं आपको यह कह रहा हूं, आपके पास Short Duration Revision Course है, नहीं है तो मैं स्ट्रांगली रेकमेंड करूंगा ज्वाइन करें। Short Duration Revision Course के वीडियोस कंप्लीट कर लीजिए, इससे आपका क्विक रिफ्रेशर हो जाएगा। जितना टाइम बचा है, मैं वापस बोल रहा हूं, आप ऐसे सोच लीजिए 140 दिन, यानी आप आराम से 1400 से 1500 घंटे पढ़ सकते हैं और कुछ करने के लिए नहीं लाइफ नहीं है, क्योंकि 1 अगस्त को आपकी पार्टी होने वाली है, है ना, यदि आप अच्छी तरह पढ़ेंगे। और Short Duration Revision Course SDRC जो है, इसके अंदर 215 घंटे के वीडियो हैं, ठीक है, जिनको आप आराम से मैनेज कर सकते हैं। यदि आपको सारे चैप्टर के नहीं देखने, जिन चैप्टर्स में तकलीफ होती है, this is a very good, uh, refresher. और मैं आपको साथ में स्ट्रांगली रेकमेंड करूंगा कि आप Masterclass in Bio जरूर करें। बायो आपका सारा है, 50% पेपर है, आपने बायो को क्रैक कर दिया, आप बायो से स्टार्ट करेंगे, पेपर में जो कॉन्फिडेंस आएगा वो आपके केमिस्ट्री और फिजिक्स की परफॉर्मेंस को भी इंप्रूव कर देगा। ये तीसरी चीज हो गई। और चौथी चीज, आपकी लाइफ 1 अगस्त को बदलने वाली है। लास्ट लैप है 140 दिन का, ढीला नहीं पड़ना है बच्चों। मुझे आपसे ये प्रॉमिस चाहिए, आपसे मुझे ये प्रॉमिस चाहिए कमेंट सेक्शन में। अब आपकी बारी है and you are going to deliver now. कोई बहाने नहीं, कुछ आलतू फालतू अटरम शटरम डिस्ट्रैक्शन बोरियत कुछ भी नहीं, बिल्कुल अपना डेली रूटीन 10 से 12 घंटे का डेली पढ़ना है, पढ़ने के अलावा कुछ नहीं करना। आराम से रात को सोना है, खुद को, अ, अ, हेल्दी रखना है और पढ़ाई करनी है अच्छी तरह, ठीक है, फायदा उठाना है इसका। अब इस पे आ जाता है TIME TABLE पे वापस, ये वाला पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया है। और मैं आपसे ये चाहता हूं इस वाले फॉर्मेट में, या फिर आपको ये कम जगह लग रही है, मैंने यहां पे क्या लिखा है, एक तो आपको, सॉरी एक मिनट, हाँ, एक तो आपको यहां पे सिलेबस भर लेना है, ये जगह कम लग रही है, अपने हाथ से बना लो, बहुत सिंपल सा है। रिवीजन का स्टार्ट डेट मैंने एग्जाम से 3 दिन पहले डाल दिया है और फिर एग्जाम का डेट डाल दिया है। ये सारा मैच करता है जो हमने टेस्ट सीरीज का शेड्यूल बनाया है। Quora का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैंने क्वेश्चन डाला है कि, uh, can you please post your time table till, uh, 1 August, इस फॉर्मेट में बनाइए, ठीक है।
और मुझे इसमें भरना है, प्रिंट आउट लेके भर दीजिए। इसमें नहीं भरना, अपने हाथ से बनाना है क्योंकि जगह कम है, पर मुझे फोटो, अ, Quora, अ, के हम, अ, मेरे प्रोफाइल पे चाहिए जो मैंने क्वेश्चन डाल दिया। ये आपका कमिटमेंट है मेरे से कि सर हम इस तरह से 1 अगस्त तक पढ़ेंगे। कल टेस्ट दीजिए, परसों से डालना चालू कर दीजिए, कोई फर्क प-, नहीं पड़ता। पर प्लीज परसों से जब तैयारी चालू करेंगे तो TIME TABLE के तहत करेंगे। We are going to prepare as per the time table you will prepare till first August. तो ये मैं चीजें आपको बता देना चाहता था स्टूडेंट्स। सारी चीजों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, Short Duration Revision Course का, टेस्ट सीरीज का। पर अब आप बिल्कुल टाइट हो जाइए, ठीक है। ये आपका मौका है, इस मौके को मिस नहीं करना और पूरा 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 जूस निकालना है। फाइटर हमेशा जीतेगा। आपकी बारी है, आपके पेरेंट्स, आपके पड़ोसी, आपके जान पहचान वाले आपसे एक्सपेक्टेशन रखे हैं, आप अपने आप से एक्सपेक्टेशन रखे हुए, आपको बेहतर जिंदगी चाहिए। ये आपका मौका है डिसाइड करने का कि आप अगले 40 साल क्या वो चीजें करेंगे जो आप करना चाहते थे या वो चीजें करेंगे जो लेजीनेस की वजह से जिंदगी ने आपको दी। ठीक है बच्चों, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोगों से ये प्रॉमिस चाहिए। अब आपकी बारी है and you are going to deliver now. ठीक है बच्चों।